RSN देख रहे हैं आप और एक नई अपडेट के साथ मैं सोनिया आप सबके सामने फिर से हाजिर हुई हूँ। फिलहाल की अगर बात करें तो जैसे ही, जैसा कि मैंने पहले बताया आपको कि जैसे ही ये बात सोशल मीडिया पर परिवार वालों के द्वारा उठाई गई कि कोई भी बीजेपी पार्टी से यहाँ पर आ नहीं रहा है, तो लगातार सुबह से ही जो है तांता यहाँ पर नेताओं का लगा हुआ है। अगर फिलहाल की मैं बात करूँ तो यहाँ पर मौजूद हैं पूर्व प्रदेश अध्यक्ष सुभाष बराला। जी हाँ, बीजेपी से ही पूर्व प्रदेश अध्यक्ष है सुभाष बराला, जो यहाँ पर अभी परिवार को सांत्वना देने के लिए पहुंचे हैं। पूरा का पूरा जो परिवार है वो उनके साथ बैठा हुआ है। किस प्रकार की बातें उनके बीच में हो रही है, क्या वो बोल कर जाएंगे, अभी परिवार को किस प्रकार से आश्वासन दे करके जाएंगे, क्या होने वाला है, वो सारी बातें तो हम उन्हीं से जान लेते हैं। और साथ के साथ उनके जेठ जी भी हमारे साथ अभी जुड़ने वाले हैं। उनके द्वारा बताया जाएगा कि किस समय सोनाली फोगाट के शरीर को, उनकी बॉडी को हिसार में लाया जाएगा और कहां पर जो है उनका दाह संस्कार किया जाएगा, क्योंकि ये भी एक बड़ा सवाल जो है निकलकर सामने आ रहा था कि कहां पर उनके का जो है दाह संस्कार किया जाएगा, क्योंकि जैसा कि मैंने पहले आप लोगों को बताया कि उनके समर्थकों के द्वारा ये अपील की जा रही थी परिवार वालों से कि इसी फार्म हाउस के ऊपर जो है उनका दाह संस्कार किया जाए, लेकिन क्या उस अपील का होगा, क्या परिवार वालों ने उस अपील को माना है या फिर जो ऋषि नगर में जो शमशान घाट है वहीं पर उनका शमशान जो दाह संस्कार है वो होने वाला है। आइए उन्हीं से जान लेते हैं।
देखिए, बहुत दुखद घटना ये हुई है कि हमारे बीच की एक कार्यकर्ता हम सब के बीच से चली गई है। तो आज यहाँ परिवार से मिलने के लिए मैं आया हूँ और जितने भी कार्यकर्ता हैं सब लोग आज परिवार के साथ खड़े हैं इस दुख की घड़ी में।
सीबीआई इंक्वायरी को लेकर के परिवार
सीबीआई जांच की मांग हो रही है बराला जी।
देखिए, अभी परिवार से अभी मिले हैं और जिस भी प्रकार की सहायता की ज़रूरत, क्योंकि ये खाली सोनाली का परिवार नहीं, पूरा भारतीय जनता पार्टी का परिवार सारा इकट्ठा है।
लगातार
इसमें परिवार को जिस भी प्रकार की मदद की ज़रूरत पड़ेगी, पूरी पार्टी परिवार के साथ खड़ी है और पूरी तरह से इसमें न्याय हो, इस बात के लिए सब प्रतिबद्ध हैं।
बीजेपी सरकार से कोई बातचीत गोवा में की गई है?
देखिए, निश्चित रूप से जिस दिन ये घटना हुई उस दिन से लेकर के और आज जो एफआईआर दर्ज हुई है और जो पोस्टमार्टम हुआ है उस समय तक सब लोग संपर्क में हैं। और मैं समझता हूं कि परिवार के लोगों से जैसे अभी बात हुई है मेरी, वतन ढाका जो भाई हैं सोनाली जी के, उनसे बात हुई है, वो आज की जो कार्रवाई हुई है उससे अभी तक वो संतुष्ट है और भविष्य में जिस भी प्रकार की मांग परिवार की होगी उसके ऊपर निश्चित रूप से हम मिल करके आगे उस बात को बढ़ाएंगे।
किसी तरह की साजिश की आशंका भी क्या दायर की गई है।
हैं जी?
जिन दो लोगों पर
किसी तरह की साजिश की आशंका कोई खास नाम आपसे?
कोई पॉलिटिकली साजिश हो सकती है इसमें?
देखिए, इसमें तो क्योंकि अभी चीज़ों के ऊपर, इनके ऊपर कहना बहुत जल्दबाजी होगा, क्योंकि अभी एफआईआर दर्ज हुई है, जिन दो लोगों के नाम हैं वो पुलिस की कस्टडी के अंदर हैं और पुलिस सारे जो केस है उसकी मैं समझता हूँ ठीक प्रकार से जांच आगे बढ़ा रही है। और इस दौर में जब पुलिस जांच कर रही है, मुझे नहीं लगता कि कोई टिप्पणी अलग प्रकार से करनी उचित होगी। जो भी इसमें मामला है, जो भी इसमें तथ्य होंगे, सौ प्रतिशत सामने आएंगे।
इन दो लोगों को छोड़ करके और भी काफ़ी ऐसे चेहरे हैं जिन पर परिवार ने आरोप लगाए हैं। एक वर्तमान में विधायक हैं जो वहाँ उनका अपना कारोबार है, गोपाल कांडा के ऊपर भी इन्होंने कहा है कि वो बचाने के लिए अपनी पूरा प्रयत्न कर रहे हैं। एक व्यक्ति जो इसमें गिरफ्तार हुआ है, इनका आरोप उसके ऊपर भी था, वो उनका बड़ा करीबी बताया गया है। आप इस पर क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं एक ही बात कहना चाहूँगा, अभी आज तीसरे दिन जाकर के पोस्टमार्टम और एफआईआर दर्ज हुई है, क्योंकि आ, हर जगह का एक अलग अपने प्रोसीजर होता है और उस जो घटनाक्रम जो हुआ है इसमें जो जो चीज़ें सामने आई हैं या भविष्य में सामने आएंगी, मैं समझता हूं कि जो जांच के माध्यम से आएगा वो अगर जांच अधिकारी हम सब लोगों के सामने रखें तो बेहतर होगा। हम अपने तरीके से इन बातों के ऊपर टिप्पणी करें, वो मैं नहीं समझता कि किसी भी रूप में बेहतर होगा।
वो एक प्रोसेस है सर, इस पे आपका रिएक्शन की बात थी सर, आपका अपना नज़रिया क्या है इस पे?
नहीं नहीं, देखिए इसमें इसमें देखिए अभी क्योंकि जब किसी चीज़ का मुझे पता नहीं है तो उसके ऊपर मैं नहीं समझता कोई टिप्पणी करनी चाहिए। हाँ, कोई अगर मेरे सामने कोई तथ्य है वो बात तो मैं आपके सामने रख सकता हूँ।
सीबीआई इंक्वायरी को लेकर के इनकी जो डिमांड थी उसको क्या आप मुख्यमंत्री महोदय तक लेकर के जाएंगे, इस पर प्रयास करेंगे?
देखिए, जो भी परिवार यहाँ बात करेगा, जो भी मांग करेगा, हर बात परिवार की सरकार तक लेकर के जाएंगे और उसको पूरी करवाएंगे।
परिवार तो तीन दिन से बराला जी कोशिश कर रहा है, बार बार बोल रहा है।
देखिए, मैं अभी परिवार से ही मैं अभी परिवार से ही मिल करके आया हूँ, मैं वही बात आपके सामने बता रहा हूँ।
जी जी।
धन्यवाद।
बेटी से मुलाकात हुई सर आप?
नहीं, बेटी अंदर है, अपने परिवार के अंदर है वो, उनसे बात नहीं हुई है।
संस्कार कल
जी जी।
हाँ, एक बार आप बता दो, एक बार फोगाट साहब बता दो।
फोगाट साहब से बात करो आप। जी सर।
आज रात को लगभग एक बजे के आसपास डेड बॉडी के आने की संभावना है और उसको रात को वहीं सिविल हॉस्पिटल मोर्चरी में रखा जाएगा और कल सुबह ग्यारह बजे जो ऋषिनगर का जो अपना शमशान घाट है, मेन शमशान घाट, उसी में ही उसका संस्कार किया जाएगा।
हम्म। तो क्या अ, घर पे कहाँ लाया जाएगा, फार्म हाउस या फिर पुरानी सब्जी मंडी?
नहीं, फार्म हाउस में सुबह लाया जाएगा, यहीं लाया जाएगा। अभी रात को डेड बॉडी को वहीं रखेंगे सिविल हॉस्पिटल में और सुबह डेड बॉडी को यहाँ पर लाया जाएगा और सारा उसका विधिवत विधान से जो भी हमारी प्रक्रिया होती है संस्कार की।
यहाँ से डेड बॉडी क्या खट्टर खट्टर साहब का भी फ़ोन आया है क्या? ऊपर से कुछ बातचीत हुई है?
नहीं, खट्टर साहब का मुझे जानकारी नहीं है, वो उनको पता होगा जो है जो भी कुछ है, लेकिन मैं संस्कार की जानकारी दे रहा हूँ।
हम्म। कल कुछ आने की उम्मीद है खट्टर साहब को?
हो सकता है वो तो उनकी मर्जी है, अब जो है क्या स्थिति रहेगी, क्या स्थिति रहेगी।
आम आम जनता श्रद्धा सुमन सोनाली जी को कब अर्पित कर सकते हैं?
आम जनता जिसको संस्कार में शामिल होना है, मेरा इस मीडिया के माध्यम से सभी से निवेदन है कि जो भी उनके चाहते हैं वो अपने वहीं पर ऋषि नगर के शमशान घाट में पहुँचे। उसके बाद जो भी विषय रहेगा सबको बता दिया जाएगा जो है सीधा निवेदन है।
तो फिलहाल पूर्व प्रदेश अध्यक्ष सुभाष बराला बीजेपी से हमारे साथ मौजूद थे, हमारे साथ जुड़े हुए थे, जिनका कहना है जिस तरह से सुबह से जो भी नेता यहाँ पर आ रहे हैं, हर किसी ने एक ही बात बोली है कि बीजेपी पार्टी को सोनाली फोगाट के जाने का बहुत बड़ा जो है एक लॉस हुआ है, बहुत बड़ा एक शोक जो है पूरी बीजेपी पार्टी में है और जो है एक नुकसान जिसको कहेंगे कि क्योंकि पिछले पंद्रह सालों से लगातार बीजेपी के साथ जुड़ी हुई थी सोनाली फोगाट। हर एक जगह पर जहाँ पर भी उनकी ज़रूरत हुई, बिना सोचे समझे हर एक जगह पर वो हमेशा ही उपस्थित रही, अपनी उपस्थिति को उन्होंने हमेशा ही जाहिर किया है। तो अभी की जो है जिस तरह से सुभाष बराला जी बोल के गए हैं कि पूरी बीजेपी पार्टी इस बात को लेकर के सदमे में है कि सोनाली फोगाट जैसी वरिष्ठ नेत्री जो बीजेपी पार्टी के साथ जुड़ी हुई थी, उनके जाने के बाद वाकई में एक शोक की लहर जो है पूरी बीजेपी पार्टी में दौड़ गई है। फिलहाल जो है यही अपडेट वो देकर के गए हैं कि अगर साथ के साथ जैसे कि जब से सोनाली फोगाट का देहांत हुआ है उसके बाद से लगातार परिवार वालों का कहना था कि सीबीआई जांच होनी चाहिए, तो उनका भी यही कहना है कि अगर सीबीआई जांच की जरूरत पड़ी तो वाकई में सीबीआई जांच होनी चाहिए, पूरी की पूरी पार्टी जो है उनके साथ है। उसके बाद जैसे ही उनके जेठ से हमने बात की, जिन्होंने बताया कि दाह संस्कार को लेकर के पहले वहाँ से जो है बॉडी निकल चुकी है और रात के करीबन बारह एक बजे के आसपास जो है हिसार शहर के सिविल हॉस्पिटल में बॉडी पहुँच जाएगी और पूरी रात उसको वहीं पर रखा जाएगा। उसके बाद कल सुबह इसी फार्म हाउस के ऊपर उनकी बॉडी को लाया जाएगा। जितने भी जो रीत रिवाज होते हैं वो सारे यहाँ पर निभाए जाएंगे और अंतिम दर्शन के लिए भी यहीं पर जो है लोगों का कल सुबह तांता बंधने वाला है। तो जितने भी हम जो हमारे व्यूवर्स हैं जो सोनाली फोगाट के अंतिम दर्शन का इंतजार कर रहे हैं, तो आप सभी के लिए बहुत बड़ी अपडेट है कि कल सुबह सोनाली फोगाट के शरीर को उनके फार्म हाउस के ऊपर लाया जाएगा। उसके बाद जो एक बड़ा जो एक उसके बाद जो उनके अंतिम संस्कार को लेकर के एक अटकल थी कि क्या वो यहाँ पर किया जाएगा या फिर उसको ऋषि नगर के शमशान घाट में किया जाएगा, तो उस बात को भी क्लियर कर दिया गया है। ऋषि नगर के शमशान घाट के अंदर ही उनके पार्थिव शरीर को वहां पर ले जाया जाएगा और उनका अंतिम संस्कार भी वहीं पर किया जाएगा। तो यही अभी तक की लेटेस्ट अपडेट थी आप सभी दर्शकों के लिए। जुड़े रहिए RSN EXPRESS के साथ, लगातार जितनी भी जो भी खबरें होंगी आप सभी तक पहुंचाने की हम पूरी पूरी कोशिश करेंगे। और किसी और खास खबर के साथ आप सबके सामने मैं फिर से हाजिर होती हूँ। नमस्कार।